हेलो ऑल, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Page replacement algorithm के बारे में। तो देखो, जो Page replacement algorithm होता है ना, उसका कॉन्सेप्ट क्या होता है कि जो पेज फॉल्ट होता है उसको मिनिमाइज करना, पेज फॉल्ट को मिनिमाइज करना। तो देखो ये पेज फॉल्ट होता क्या है। फॉर एग्जाम्पल ये है अपने रैम और इस रैम के अंदर है तीन pages, page P one, page P four और पेज पी टू। तो अगर अब सीपीयू को इन तीनों पेजेस में से कोई सा भी पेज चाहिए ना, तो क्या होगा, उसको यूज में ले लेगा, पेज को रिप्लेस नहीं करना पड़ेगा। लेकिन अब ना सीपीयू को जरूरत है फॉर एग्जांपल पेज पी थ्री की, तो सीपी अब और अब ना रैम के अंदर पेज पी थ्री है नहीं, तो क्या करना होगा, सेकेंडरी मेमोरी में से ये जो पेज पी थ्री है ना वो कहाँ पे आएगा, रैम के अंदर आएगा। लेकिन रैम के अंदर क्या है, तीन तीन पेजेस की स्पेस थी और तीनों क्या है, ऑक्यूपाई है, और तीनों पेज क्या है, ऑक्यूपाई है। तो क्या होगा, अब इन तीन पेज में से किसी एक पेज को इस मेन मेमोरी में से हटाना पड़ेगा ताकि सेकेंडरी मेमोरी से ये जो पेज पी थ्री है ना मेन मेमोरी के अंदर आ जाए। तो ज, जिस भी पेज को हम हटाएंगे ना, उस पेज को मेन मेमोरी से हटाने को क्या बोला जाता है, स्वैप आउट बोला जाता है। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है ना स्वैप, तो उसको क्या बोला जाता है, स्वैप आउट बोला जाता है। तो जब इस पेज को हमने पी टू पेज को स्वैप आउट किया ना, तब क्या होगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, पेज पी थ्री आ जाएगा। तो जो Page replacement किया ना, वो कब करते हैं, जब जो भी रिक्वेस्टेड पेज है वो मेन मेमोरी के अंदर नहीं मिलता है, और रिक्वेस्टेड पेज का मेन मेमोरी में नहीं मिलना ही क्या कहलाता है, पेज फॉल्ट कहलाता है। ठीक है, और ये जो एल्गोरिथम है ना Page replacement algorithm, वो क्या डिसाइड करते हैं कि इन पेजेस में से कौन से पेज को रिप्लेस किया जाए किसी दूसरे पेज के साथ में जो कि सीपीयू को रिक्वायर्ड है। तो एल्गोरिथम क्या हो गया, क्या डिसाइड करेगा कि किस पेज को रिप्लेस किया जाए। तो जो टारगेट है ना Page replacement algorithm का, वो क्या होता है, पेज फॉल्ट को मिनिमाइज करना। और Page replacement algorithm क्या डिसाइड करेगी कि इनमें से किस पेज को रिप्लेस करें जिससे कि जो न्यूली पेज है ना वो मेन मेमोरी के अंदर आ पाए। तो ये जो न्यूली पेज है ना वो मेन मेमोरी के अंदर आ पाए और जो पेज फॉल्ट है ना वो मिनिमाइज हो, हो पाए। अब हम बात करते हैं types of page replacement algorithm की। तो जो Page replacement algorithm है ना वो फोर टाइप्स की होती है। पहली है FIFO, जिसे फर्स्ट इन फर्स्ट आउट बोलते हैं। दूसरी है optimal page replacement algorithm, third होती है लीस्ट रिसेंटली यूज्ड एल्गोरिथम जिसे एलआरयू भी बोला जाता है, और फोर्थ होती है मोस्ट रिसेंटली यूज्ड एल्गोरिथम जिसे कि एमआरयू भी बोला जाता है। तो सबसे पहले अब हम बात करते हैं FIFO एल्गोरिथम के बारे में। तो देखो, सबसे पहले हम बात कर रहे हैं FIFO की, FIFO page replacement algorithm की। तो इसमें ये क्या है, पेज रेफरेंस स्ट्रिंग है, गिवन है ये, और उसके बाद में जो पेज, जो, जो फ्रेम है ना, वो कितने हैं, थ्री पेज फ्रेम्स हैं। तो अब इसमें क्या फाइंड करना है, पेज फॉल्ट को फाइंड करना है। तो देखो सबसे पहले कौन सा पेज, अभी पेज फ्रेम क्या है, एम्प्टी है। तो सबसे पहले कौन सा स्ट्रिंग पेज आया, सेवन आया, और सेवन क्या है, इस फ्रेम में नहीं है, तो यहाँ पे क्या हो गया, पेज फॉल्ट हो गया। उसके बाद में सेकंड कौन सा पेज आया, जीरो आया, सेवन है ऑलरेडी, उसके बाद में जीरो आया, तो ये भी पेज फॉल्ट हुआ क्योंकि ये क्या है, मेमोरी के अंदर नहीं है। उसके बाद में कौन सा पेज आया, वन आया, सेवन जीरो और उसके बाद में वन, तो ये भी क्या हो गया, पेज फॉल्ट हुआ। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में तीनों क्या हो गए, तीनों पेज फॉल्ट हुए। उसके बाद में क्या आएगा, सेकंड पेज आया। तो देखो इसमें सेकंड पेज नहीं है। अब अपन कौन सी एल्गोरिथम काम में ले रहे हैं, FIFO. तो जो जो पेज सबसे पहले मेमोरी के अंदर आया है वही पेज सबसे पहले मेमोरी से, वही उसी पेज को क्या करेंगे, सबसे पहले रिप्लेस करेंगे। तो जो सेवन पेज है वो क्या होगा, मेमोरी में से रिप्लेस हो जाएगा और सेवन की जगह कौन सा पेज आएगा, टू पेज आएगा। तो ये भी क्या हुआ, पेज फॉल्ट हुआ। उसके बाद में टू के बाद में कौन सा पेज आया, जीरो। तो देखो जीरो ऑलरेडी कहाँ पर है, पेज फ्रेम में है, तो ये क्या हो गया, हिट हो गया। जीरो के बाद में थ्री, अब थ्री क्या है, इसमें मेमोरी में नहीं है, तो फिर से क्या होगा, टू पेज को आप है ना सेवन पेज को रिप्लेस करके कौन सा पेज लेके आए थे, टू। अब कौन सा पेज रिप्लेस होगा, जीरो। जीरो की जगह क्या आएगा, थ्री, और ये भी क्या हो गया, पेज फॉल्ट हो गया। उसके बाद में कौन सा पेज आया, जीरो आया, जीरो भी इस मेमोरी में नहीं है। अब कौन सा पेज रिप्लेस करेंगे, इस वन को रिप्लेस करेंगे, और ये क्या हुआ, यहाँ पे फॉल्ट हुआ। जीरो के बाद में कौन सा पेज आया, फोर आया, फोर भी इसके अंदर नहीं है, तो अब कौन सा पेज को रिप्लेस करेंगे, आपका जो लास्ट फ्रेम था थ्री, उसको रिप्लेस होने के बाद में फिर से कौन सा पेज, कौन सा फ्रेम के पेज को रिप्लेस करोगे, फ्रेम वन के पेज को रिप्लेस करेंगे। इसमें अब टू रिप्लेस होगा किससे, फोर से। यहाँ पे भी पेज फॉल्ट हुआ। फोर के बाद में आया टू। अब जो सेकंड फ्रेम है उसमें जो पेज है उसको क्या करेंगे, उसको रिप्लेस करेंगे, और यहाँ पे भी पेज फॉल्ट आया। उसके बाद में थ्री, थ्री के लिए कौन सा करेंगे, पेज जो फ्रेम थ्री है उसका पेज को रिप्लेस करेंगे किससे, थ्री के साथ में, और अगेन पेज फॉल्ट होगा। उसके बाद में जीरो, जीरो के लिए किसको रिप्लेस करेंगे, अब अगेन फ्रेम वन को रिप्लेस करेंगे जीरो से, अगेन यहाँ पे पेज फॉल्ट आया। उसके बाद में थ्री, थ्री ऑलरेडी इस फ्रेम के इसके अंदर है, फ्रेम थ्री पर है, तो ये क्या होगा, पेज हिट होगा। थ्री के बाद में वन, अभी जो वन पेज है वो किसको रिप्लेस करेंगे, यहाँ पे टू को रिप्लेस करेंगे और यहाँ पे वन आ गया, थ्री और यहाँ पे जीरो, ये होगा पेज फॉल्ट। उस वन के बाद में है टू, टू के लिए इस थ्री को रिप्लेस करेंगे और टू यहाँ पे आया, वन जीरो, अगेन पेज फॉल्ट, और उसके बाद में जीरो, जीरो ऑलरेडी यहाँ पर है तो जीरो वन टू, यहाँ पे क्या हुआ लास्ट में पेज हिट। तो इसमें क्या हो रहा है कि स्टार्टिंग में क्या किया, स्टार्टिंग में तीनों फ्रेम एम्प्टी थे तो तीनों ये पेजेस आ गए। उसके बाद में जैसे टू नहीं था तो फिर क्या करेंगे, जो पेज सबसे पहले आया है उस पेज को नए पेज के साथ में रिप्लेस करेंगे और ऐसे ही हिट और जो फॉल्ट है उसको कैलकुलेट करेंगे। तो अब देखो यहाँ पे पेज हिट कितने हुए, वन टू एंड थ्री, तो यहाँ पर है पेज हिट हो गए थ्री, और जो पेज फॉल्ट है वो कितने हो गए यहाँ पे, वो हुए हैं ट्वेल्व। और कितने नंबर ऑफ यहाँ पे ये है पेजेस कितने हैं, फिफ्टीन है जो पेज फॉल्ट आ रहे हैं। तो देखो अब इस FIFO एल्गोरिथम के अंदर पेज हिट कितने हुए, पेज हिट हुए one two and three, page hit equals to three, और पेज फॉल्ट या फिर पेज मिस हुए हैं इसके अंदर ट्वेल्व। तो अगर अब मुझे पेज हिट रेशो निकालना है, अगर मैं निकालती हूँ हिट रेशो तो उसको लिखूंगी जो नंबर ऑफ हिट है upon total number of references. Total number of references कितने हो गए, page hit plus page miss, total कितने आ गए, पंद्रह आ गए। तो हिट रेशो कितना आ गया, थ्री अपॉन फिफ्टीन इंटू, और अगर मुझे इसका परसेंट हिट रेशो आएगा थ्री अपॉन फिफ्टीन, अगर मुझे इसका परसेंटेज निकालना है तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगी हंड्रेड से। ऐसे अगर मुझे पेज फॉल्ट या फिर मैं बोलूँ पेज मिस निकालना है, उसका रेशो निकालना है, तो मैं लिखूंगी पेज मिस कितने हैं ट्वेल्व और टोटल नंबर ऑफ रेफरेंसेस कितने हैं फिफ्टीन, और अगर मुझे इसका परसेंटेज निकालना है तो मैं उसको कर दूंगी मल्टीप्लाई हंड्रेड से। तो ये हमने बात की आज FIFO एल्गोरिथम। तो देखो आज हमने बात की FIFO एल्गोरिथम के बारे में। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you.